Hello friends, welcome to the channel. आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाली हूँ, उस मूवी का नाम है Robinson Crusoe. और इस मूवी की कहानी को जानने के लिए मेरे साथ अंत तक बने रहिए। इस मूवी की शुरुआत में हमें समुद्री जहाज़ को दिखाया जाता है और वहाँ पर दो रैट्स अपना खाना चुरा कर जा रहे होते हैं और तभी एक कैट उन पर हमला कर देती है और उसी वजह से वो दोनों रैट्स वहाँ से भागने लगते हैं। और इसी भागदौड़ के चक्कर में वहाँ पर एक आदमी सोया होता है, वो जाग जाता है और उस आदमी को थोड़े से दूर पर कोई चीज जलती हुई दिखाई देती है और वो अपने बाकी के आदमियों को इस बारे में बताता है और उसका एक आदमी जाकर अपने कैप्टन को जगाकर बताता है कि यहाँ से कुछ दूर पर उन्हें एक जलती हुई चीज दिखाई दे रही है। और फिर जब उनका कैप्टन अपने दूरबीन से देखता है तो उसे पता चलता है कि वहाँ पर एक घर में आग लगी है और वहीं पर एक आदमी भी लटका हुआ है और उसी के आसपास कई सारे जानवर भी है और वो जल्दी से अपने जहाज़ को वहाँ तक ले जाने के लिए कहता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि वो सभी लोग उस लटके हुए आदमी के पास पहुँच जाते हैं और उस आदमी का नाम रॉबिन्सन होता है और ये सभी लोग उसे बचाकर अपने जहाज़ में ले आते हैं। और तभी वहाँ पर मैक नाम का एक पैरेट आता है जो कि रॉबिन्सन का दोस्त होता है और रॉबिन्सन अपने पैरेट को उठाकर खिड़की के बाहर कर देता है ताकि ये लोग उसे कोई नुकसान ना पहुँचा सके। और बाहर पैरेट को वो दोनों रैट्स मिलते हैं और वो उन दोनों को रॉबिन्सन की कहानी सुनाने लगता है और वो बताता है कि कुछ साल पहले की बात है, मैक अपने छोटे से आइलैंड पर रहा करता था और वो हर दिन यही सोचा करता था कि इस आइलैंड से बाहर भी एक दुनिया होगी और वो एक दिन जरूर वहाँ पर जाएगा, मगर वहाँ के उसके बाकी के दोस्तों को उसकी ये बातें बकवास लगती थी। वो सभी लोग दिन भर अपना खाना ढूंढते थे और मजे करते थे और मैक को एक दिन समुद्र के किनारे एक अंगूठी मिली थी और वो उस अंगूठी को उन्हें दिखाकर उन्हें विश्वास दिलाने की कोशिश कर रहा था कि जरूर बाहर की दुनिया से आया हुआ है, मगर हमेशा की तरह कोई भी उसके बातों पर भरोसा नहीं करता। और उसके बाद हमें रॉबिन्सन को दिखाया जाता है जो समुद्री जहाज़ से कहीं पर जा रहा होता है और शायद से उसका वो पहला सफर था, इसीलिए उसे बहुत सारी उल्टियाँ हो रही थी। और वहीं पर उसके साथ उसका डॉग टाइगर भी होता है और वहीं पर उस जहाज़ के बेसमेंट में दो कैट्स रहा करते थे जो कि ऊपर आकर वहाँ के चिकन्स को अपना शिकार बनाने की कोशिश कर रहे थे। और तभी वहाँ पर टाइगर आकर उन कैट्स को भगाने लगता है और रॉबिन्सन उन्हें पकड़कर दोबारा से बेसमेंट में डाल देता है। और कुछ देर बाद में वहाँ पर बहुत बड़ा तूफ़ान आने लगता है और जंगल के सारे जानवर अपने गुफा की तरफ़ जाने लगते हैं और वहीं पर रॉबिन्सन भी तूफ़ान की वजह से अपनी जगह पर टिक नहीं पा रहा था और उसका जहाज़ बहुत तेज़ी से लहरों के साथ हिल रहा था और तभी जहाज़ के एक ऊपर का हिस्सा टूटकर रॉबिन्सन के ऊपर गिरने लगता है और उससे बचने के लिए वो अपने आप को और टाइगर को लेकर बेसमेंट में बंद हो जाता है। और अब वो दोनों वहीं पर फंस चुके हैं, जहाँ पर कैट्स भी होते हैं और रॉबिन्सन के बाकी सारे लोग एक छोटी सी बोट में बैठकर वहाँ से निकल जाते हैं, मगर रॉबिन्सन और उसका डॉग वहीं बेसमेंट में फंस जाते हैं। और वहीं दूसरी तरफ़ ये सारे जानवर अपने गुफा में सो रहे होते हैं कि तभी उन्हें अपने आइलैंड के पास एक बहुत ज़ोर की आवाज़ सुनाई देती है और वहाँ पर अंधेरा होने की वजह से उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था।
और सुबह होने पर वो सभी लोग आइलैंड के किनारे पर ये तलाश करने लगते हैं कि तूफ़ान में क्या क्या बहकर उनके पास आया है। और तभी उन्हें किनारे पर एक बहुत बड़ा सा जहाज़ दिखाई देता है और सभी जानवर सोचने लगते हैं कि अरे, ये क्या चीज़ है? और फिर मैक जाकर उस जहाज़ में देखने लगता है और वो खुश हो जाता है क्योंकि उसे लगता है कि यहाँ से बाहर वाकई में कोई दुनिया ज़रूर है। और तभी उसे उस शिप से टाइगर और रॉबिन्सन बाहर आते हुए दिखाई देते हैं और मैक और बाकी के जानवर उन्हें देखकर बहुत बुरी तरीके से डर जाते हैं और वो सारे जानवर उसे एक दानव समझ रहे थे, जो कि उन्हें खाने के लिए वहाँ पर आया है। और फिर रॉबिन्सन टाइगर को लेकर किसी तरह से उस आइलैंड पर पहुँच जाता है और इतने दिन के बाद ज़मीन को देखकर वो लोग काफ़ी खुश होते हैं और वो सारे जानवर उनसे काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे और वो किसी तरह से उन्हें वहाँ से भगाने का आइडिया सोचने लगते हैं। और फिर वो सभी जानवर मिलकर वहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर मचाने लगते हैं और उसे सुनकर रॉबिन्सन काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। उसे लगता है कि वहाँ पर आदमखोर रहते हैं और इसीलिए वो टाइगर को लेकर वापस जाने लगता है। मगर पानी की तेज लहरों की वजह से वो लोग दोबारा से आइलैंड पर ही आ जाते हैं और मैक अपने बाकी के दोस्तों से कहता है कि वो लोग उससे छुपे रहे, तब तक वो उन दोनों पर नज़र बनाए रखेगा और पता करेगा कि ये दोनों यहाँ पर क्यों आए हैं। और रात भर रॉबिन्सन अपने डॉग के साथ उसी टूटे जहाज़ पर बैठा था और मैक ऊपर से उस पर नज़र रख रहा होता है और तभी रॉबिन्सन को वहाँ पर किसी के आने की आवाज़ सुनाई देती है और वो बहुत डरने लगता है क्योंकि उसे लगता है कि आदमखोर उसे खाने के लिए आ रहे हैं। मगर वो देखता है कि वहाँ पर तो एक बकरी होती है जो कि अपना खाना ढूंढ रही थी और वो समझ जाता है कि वो बेकार में ही इतना डर रहा था, यहाँ पर तो कोई भी आदमखोर नहीं है। और तभी वो मैक को भी देख लेता है, जिस वजह से रॉबिन्सन थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है। और फिर अगली सुबह रॉबिन्सन उसके जहाज़ में जो कुछ भी सामान होता है वो उसे उतारने लगता है ताकि पानी उस चीज़ को बहा कर ना ले जाए। और वहीं पर वो सारे जानवर अभी भी उसकी हरकतों को नहीं समझ पा रहे थे। और वहीं पर वो दोनों कैट्स भी उसी आइलैंड पर होती हैं और वो ऊपर से उन सारे जानवरों पर अपना नज़र रखे हुए थे कि कब मौका देखकर उनमें से किसी एक को वो अपना शिकार बना सके। और रॉबिन्सन को अपने जहाज़ में बंदूकें भी मिलती है और वो उन्हें चलाने की प्रैक्टिस करने लगता है और गोली की आवाज़ सुनकर वो सारे जानवर डर के भागने लगते हैं। और फिर रॉबिन्सन उस बंदूक को लेकर अपने लिए खाने के लिए ढूँढने निकलता है और तभी रॉबिन्सन को वहाँ पर रोजी दिखाई देती है और वो उसका शिकार करने के लिए सोचता है, मगर जब रोजी उसकी तरफ़ मुड़कर देखती है तो उसके हाथों से बंदूक नहीं चलती, क्योंकि इसके पहले उसने कभी भी किसी का शिकार नहीं किया था। और वहाँ पर वो दोनों कैट्स भी शिकार की तलाश में होते हैं और वहीं पर रॉबिन्सन रोजी को छोड़कर जाने लगता है और तभी वहाँ पर मैक आता है और वो देखता है कि रोजी अपना खाना ऐसे ही छोड़कर भाग गई है और तभी एक कैट झपट कर मैक को पकड़ लेती है और वो लोग मिलकर उसे खाने ही वाले होते हैं कि तभी वहाँ पर टाइगर आके उन कैट्स पर हमला कर देता है और उसी वजह से मैक का एक पंख भी घायल हो जाता है और तभी वहाँ पर रॉबिन्सन आता है और वो उनकी तरफ़ अपने बंदूक से फायर करता है और उसी वजह से वो दोनों कैट्स वहाँ से भाग जाते हैं और रॉबिन्सन घायल मैक को उठाकर अपने साथ ले आता है ताकि वो उसकी मल्लम पट्टी कर सके और रोजी अपने बाकी के दोस्तों को लेकर वहाँ पर आती है और उन्हें वहाँ पर मैक के कुछ पंख मिलते हैं और वो लोग ये समझने लगते हैं कि उस आदमी ने मैक को मार दिया है और तभी उनके पास वो दोनों कैट्स आती है और वो दोनों बताने लगती है कि वो आदमी बहुत बुरा है और उसी ने उन दोनों को बहुत दिनों तक बंद करके रखा और उसी आदमी ने मैक को भी गोली मार दी और वो दोनों ही बिल्लियाँ उन सभी जानवरों को रॉबिन्सन के खिलाफ भड़काने लगते हैं और वो दोनों बिल्लियाँ उन सभी जानवरों से रॉबिन्सन को वहाँ से भगाने का कहने लगते हैं और फिर सभी जानवर ये डिसाइड करते हैं कि वो लोग मिलकर उस आदमी को यहाँ से पास वाले टापू पर भगा देंगे, जहाँ पर सिर्फ़ कीड़े मकोड़े रहते हैं। और वहीं दूसरी तरफ़ रॉबिन्सन मैक के पंखों को थोड़ा सा ठीक कर देता है और उसे वहीं पर कुछ दिनों के लिए रख देता है ताकि वो अच्छे से ठीक हो जाए। और मैक वहाँ पर टाइगर को देखकर काफ़ी डर जाता है, मगर टाइगर उससे कहता है कि उसे उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो लोग उससे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएँगे। और वहीं पर वो दोनों कैट्स उन सारे जानवरों को थोड़ा सा डरावना बना देते हैं ताकि रॉबिन्सन उन्हें देखकर वहाँ से भाग जाए। और वो दोनों कैट्स जहाज़ पर मैक को मारने के लिए जाते हैं और वहीं पर बाकी के सारे जानवर नीचे रॉबिन्सन पर हमला करके उसे मारने लगते हैं और वो दोनों ही कैट्स मैक पर झपटते हैं और टाइगर उन दोनों से मैक को बचाने की कोशिश करता है, लेकिन वहाँ पर जल रहे कैंडल के गिरने की वजह से आग लगने लगती है और तभी वहाँ पर एक बड़े से रैक के गिरने की वजह से टाइगर वहीं पर बंद हो जाता है और देखते ही देखते पूरे जहाज़ में आग लग जाती है। मैक तो वहाँ से निकल कर बच जाता है, मगर टाइगर उसी आग में मारा जाता है और वो दोनों कैट्स किसी तरह से बचते हुए किनारे तलक पहुँच जाते हैं। मगर वो लोग इस बार उसी के पास वाले टापू में आ चुके थे, जहाँ पर सिर्फ़ कीड़े और मकोड़े होते हैं और रॉबिन्सन टाइगर के गम में होता है कि तभी उसके पास मैक जाता है और अब इन दोनों में काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी और मैक बाकी सारे जानवरों को भी बता देता है कि ये आदमी बुरा नहीं है और ये सारी गलती उन दोनों कैट्स की थी और उन दोनों की वजह से ही मैक घायल हुआ था और टाइगर भी मैक को बचाने के चक्कर में मारा गया और सारे जानवर इस बात से खुद पर शर्मिंदा होते हैं कि वो लोग वो दोनों कैट की बातों में आ गए और इस अच्छे से आदमी पर हमला कर दिया और इसी वजह से वो सारे जानवर अब रॉबिन्सन के पास पहुँचते हैं और उसके लिए कुछ फ्रूट्स भी लेकर जाते हैं और अगले दिन रॉबिन्सन के पास अब पीने का पानी भी खत्म हो चुका था और तब मैक उसे अपने साथ लेकर जाता है, जहाँ पर बहुत सारा पानी होता है पीने के लिए और वो उसे लेकर अपने बाकी के जानवरों के पास भी जाता है और फिर रॉबिन्सन भागकर जाता है और अपने साथ लाया हुआ बिस्किट उन्हें खाने के लिए देता है, जो उन्हें काफ़ी पसंद आती है और अब धीरे धीरे उन सब में दोस्ती हो रही थी।
और रॉबिन्सन वहाँ पर रहने के लिए पेड़ के ऊपर अपना घर बनाने लगता है और सारे जानवर उसे पागल समझ रहे थे कि पता नहीं क्यों ये पेड़ को काटे जा रहा है और रॉबिन्सन को अकेले घर बनाने में दिक्कत हो रही थी, क्योंकि वहाँ के बाकी सारे जानवरों को ये समझ नहीं आ रहा था कि रॉबिन्सन आखिर में करना क्या चाह रहा है और वो लोग ना चाहते हुए भी उसके काम में प्रॉब्लम्स बने हुए थे। और तभी मैक को एक दिन समझ में आता है कि ये इंसान अपने लिए घोंसला बनाने की कोशिश कर रहा है और फिर मैक यही बात अपने दोस्तों को भी बताता है कि वो रहने के लिए एक इंसानी घोंसला बना रहा है और इसीलिए हमें उसकी मदद करनी चाहिए। और फिर सारे जानवर मिलकर रॉबिन्सन की मदद करने लगते हैं और बहुत ही जल्द उनका घर बनकर तैयार हो जाता है और रॉबिन्सन ने उस घर में पानी का भी इंतजाम किया हुआ था और वहीं उसके घर में बाकी सारे जानवरों के रहने के लिए भी बहुत जगह होती है और उन सारे जानवरों की लाइफ बहुत आसान हो चुकी थी और उन्हें अपने खाने पीने के लिए अब भागदौड़ नहीं करनी पड़ती थी और सभी लोग अब बहुत खुशी खुशी रहने लगे थे। मगर रॉबिन्सन कभी कभी उदास हो जाता था और उसने उस टापू के बगल में एक बहुत बड़ा सा टावर बनाया था जिसमें वो हर रात तेज रोशनी करता था ताकि वहाँ से गुजरते हुए किसी जहाज की उस पर नजर पड़े और वो लोग उसे वहाँ से लेकर अपने घर चले जाएं। और वहीं पर दूसरी तरफ उस टापू पर उस कैट ने अपने बहुत सारे बच्चों को जन्म दिया था और अब वो लोग नंबर्स में काफी ज्यादा बढ़ चुके थे और वो हमेशा से उस टापू पर दोबारा से जाने के लिए सोचा करते थे। और एक दिन उस जहाज के टुकड़े हुए हिस्सों का सहारा लेकर वो सभी लोग उस टापू पर पहुंच जाते हैं और वहाँ के जानवरों पर हमला कर देते हैं। और रॉबिन्सन अपने बंदूक में बारूद भरने लगता है ताकि वो उसे भगा सके, मगर तभी उस पे बहुत सारे कैट्स हमला कर देते हैं जिस वजह से उसकी बंदूक वहीं पर गिर जाती है और वो बिल्लियों के हमलों की वजह से वहाँ से नीचे गिरने वाला होता है कि तभी मैक उसकी तरफ एक रस्सी फेंकता है जिसके सहारे वो सही सलामत नीचे आ जाता है। और Pango और एपी भी उन सारे कैट्स को पानी वाले रास्ते से नीचे गिराने की कोशिश कर रहे थे और Scrubby और Kiki वही रूम में छुपे हुए थे और उन कैट्स को अंदर से ही मारने की कोशिश कर रहे थे। और रॉबिन्सन दोबारा से अपने रूम में आने की कोशिश कर रहा था, मगर Rosie की गलती की वजह से वो गिरकर बेहोश हो जाता है और सारे कैट्स उन्हें बाहर से घेर चुके थे। और मैक Rosie को रॉबिन्सन की बंदूक को इस्तेमाल करने का कहता है और Scrubby उन सारे कैट्स को अंदर आने से रोकने की कोशिश कर रहा था, मगर कुछ ही देर में वो सारे कैट्स अंदर आ जाते हैं और तभी Carmello अपनी लंबी जीप की मदद से उस बंदूक को चला देता है जो सीधा जाकर बारूद की एक बैग में लगती है और वहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है और सारे कैट्स अपनी जान बचाकर वहाँ से भागने लगते हैं। मगर मैक कहता है कि वो सभी लोग फिर से आएंगे और इसीलिए वो लोग प्लान बनाने लगते हैं और इसीलिए मैक उन सारे कैट्स को अपने पीछे भगाते हुए उस ऊंचे से टावर पर ले जाता है और मैक के एक इशारे पर Rosie बाकी सारे जानवरों के साथ मिलकर उस टावर को नीचे गिरा देती है।
जिस वजह से सारे कैट्स पानी में गिर जाते हैं, मगर वो सारे कैट्स एक लकड़ी के टूटे हुए टुकड़े पर सवार हो जाते हैं और तब तक उनके घर में पूरी तरीके से आग लग जाती है और इसीलिए मैक रॉबिन्सन को बचाने की कोशिश करता है और वो रॉबिन्सन को एक रस्सी की मदद से नीचे उतारने में सफल होता है और तभी उस जहाज़ ने उस घर पर पानी की बौछार कर दी और रॉबिन्सन को पकड़कर इस जहाज़ पर लेकर आ गए। और वो दोनों रैट्स बताते हैं कि ये लोग समुद्री लुटेरे हैं और ये लोग अब रॉबिन्सन को छोड़ने वाले नहीं हैं। और उस जहाज़ का कैप्टन अपने आदमियों से रॉबिन्सन को पकड़ के रखने के लिए कहता है और वहीं पर वो सारे कैट्स उस लकड़ी के टुकड़े को उस जहाज़ की तरफ़ लाने की कोशिश करने लगते हैं और रॉबिन्सन भी वहाँ का एक बोट चुरा कर भागने वाला होता है, लेकिन तभी वहाँ के सारे डाकू उस पर हमला कर देते हैं और तभी वो सारे कैट्स उस जहाज़ पर कूद जाते हैं और रॉबिन्सन उनके उस लकड़ी के टुकड़े पर आ जाता है, जिसे वो जल्दी से उनके जहाज़ से दूर अपने आइलैंड की तरफ़ भगाने लगता है और जहाज़ का कैप्टन भी उसे वहाँ से जाने के लिए देता है और सोचता है कि वैसे भी वो अकेले उस आइलैंड पर मर ही जाएगा। और मैक उन दोनों रैट्स को भी अपने ऊपर बिठाकर उस आइलैंड पर ले आता है। और इसी के साथ इस मूवी की कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की कहानी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें।